पत्रकार दिन के उपलक्ष में, इस्थानिय सर्किट हाउस में, संपादक पत्रकार महासंग की उर्से, इस्थानिय पत्रकारों और समाज सिवकों का सत्कार किया गया इस असर पत्रकारों में संतोष पिड़ेकर सहीद खान, तमरकाजी, सेद अजर पतेल और सलमान एटियस का सम्मान चिने देकर स्वागत को सत्कार किया गया इसी तरह सोशल वर्कर्स में डाक्टर असलम भारती, इस्रार आलम, मास्टर जावेद का सत्कार किया गया संपादक पत्रकार महासंग के अध्यक्ष डाक्टर बशिर खान पटल के हाथों ये सम्मान चिने वित्रित किये गये इस असर पर जिनका सत्कार किया गया उन्होंने अपने अपने विचार परकट किये पेश है ये रिपोर्ट आज पत्रकार दिवस के मौके पर सरकिट हाउस में संपादक पत्रकार महासंग के जानिव से एक समाज भूशन आवाट का एक छोटा सा कारेकरम आयुजित किया गया जिसमें संपादक पत्रकार संग के अद्ध्यक्ष डॉक्टर बशीर पटिल खान साहब और उनकी पूरी टीम इन्होंने समाज के उन वर्ग के लोगों के सम्मानित किया जो समाज के लिए हमेशा तातपर और समाज के लिए हमेशा आगेसर रहते है लेकिन मैं यहाँ अपनी एक बात रखूँगा के समाज का हर वर्ग अपने पेशे में रहकर समाज की खिदमत को अंजाम देता है जैसा सबजी वाला ये भी एक समाज की खिदमत कर रहा है हर कोई समाज के लिए अपनी हिदमत को अंजाम दे रहा है लेकिन यहां पत्रकार दिवस के मौक्के पर यहां इन्होंने एक बहुती बड़ी मैसेज दिया है कि जो पत्रकार जो हमेशा समाज के इन समाज के पिछड़े वर्गों की आवाज को बुलन करता है अपने चैनल के माध्यम से अपने सापताहिक के माध्यम से और प्रिंट मीडिया के माध्यम से लेकिन देखने में यह आ रहा है कि इन पत्रकार बंदुओं के साथ में नाइंसाफी होती है इनके हक को दबाया जाता है और इनके कभी-कभी इनके हक को हनन किया जाता है हम इस चैनल और इस वीडियो के माध्यम से मैं सरकार तक यही बात परशाशन शाशन तक अपनी बात पहुचाऊंगा कि पत्रकार बंदुओं के जो मुद्दे है और जो उनके परेशानी है उसको हल किया जाए और उनके साथ में उनको उनका पुरा-पुरा हग दे कर जो समाच के लिए लड़ते हैं समाच के लिए अपने जान जोकिम में डाल कर अभी पिछले कुछ दिनों अमरौती में जो वार्दात हुई थी उसमें हमारे सहीद पत्रकार सहाब जिनोंने अपने जान पर खेल कर वहाँ इंसानियत का एक पैगाम दिया था ये बहुत बड़ी बात है इन पत्रकार बंदुओं के लिए मैं मुबारक बात दूँगा संपादक पत्रकार महसंग की इस पुरी टीम को और अध्यक्ष डॉक्टर बशीर पटल खान साब को जिनोंने हम जैसे नाचीस समासेवकों को इस लाइक समझा और हमारा सत्कार किया